नमस्कार, आदाब, मैं हूं कुलदीप भारद्वाज और आपने देखना शुरू कर दिया है NBC 24। हमारा पंच लाइन है सच की ताकत। यह महज जुमला नहीं है, वो हकीकत है जो जमहूरियत हिंदुस्तान में जो जमहूरियत है उसके लिए आवाम के प्रति हम लगातार अपनी जिम्मेवारी को निभाते रहते हैं, क्योंकि मीडिया को जमहूरियत का पहरुआ कहा जाता है। इस वक्त वर्तमान दौर में बिहार में सिर्फ दो चीज़ें बहुत ज़्यादा चर्चित हैं, पहली शराब और दूसरी शिक्षा। आप सभी को पता है कि जिस तरीके से बिहार में शराब को लेकर तमाम बातें आ रही हैं और लोगों के अधिकार पर हमला हो रहा है, दुल्हन के कमरे तक जो है बिहार पुलिस पहुंच रही है महज इसलिए कि शराब ढूंढना है। ये एक अलहदा मुद्दा है। दूसरा जो सबसे सरगर्म मुद्दा है वो है इंसान के हकों हुकूक के लिए और बेसिक फंडामेंटल राइट्स के तहत आने वाली शिक्षा। जमहूरियत का ये चौथा सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बिहार में जो है शिक्षा के हालात ये हैं कि अगर इसकी बात हम शुरू करें तो हालात ऐसे बन जाते हैं कि हरी कथा हरी कथा अनंता की तरह। वर्तमान दौर में उच्च शिक्षा के कुलाधिपति के तौर पे Fagu Chauhan साहब मौजूद हैं। आप सभी को पता है कि किस तरीके से मगध विश्वविद्यालय के वीसी पर स्पेशल विजिलेंस यूनिट ने छापा मारा तो करोड़ों रुपए के गबन का मामला खुलकर आया और इस मामले की गूंज केंद्र सरकार के कानों तक पड़ी और मामला क्या हुआ, फौरन जो है राज्यपाल महोदय को दिल्ली तलब कर लिया गया। यकायक जो घटनाएं बदलनी शुरू हुई तो खबरनवीसों के और जो भी लोग शिक्षा से जुड़े हुए हैं उनके कान खड़े हो गए। दरअसल जैसा कि हमने अपने लाइव में कहा था कि हम जो है आपको बताएंगे कि कैसे पुत्र मोह में Fagu Chauhan की फजीहत हो रही है। मैं आपको बताऊं कि माननीय राज्यपाल बिहार फागु चौहान साहब का राजनीतिक कैरियर जो है काफी लंबा रहा है। ये हमारे पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश के मऊ जिले के घोसी से लगातार 6 बार विधायक रहे हैं और 3 बार जो है मंत्री पद संभाल चुके हैं। लेकिन आज हकीकत यह है कि आज ये सवालों के कटघरे में खड़े हैं जब ये बिहार के राज्यपाल हैं। देखिए, कुछ चीजों का हम जो है आपको बता दें कि राज्यपाल महोदय के ऊपर जो है उच्च शिक्षा जो है विश्वविद्यालयों में इनके ऊपर जिम्मेवारी होती है। मैं आपको बताऊं कि जब से इन्होंने जो है बिहार के राज्यपाल लालजी टंडन जी के तबादले के बाद जब से जो है इन्होंने संभाला है, तब से जो है शिक्षा के जो हालात हैं उसको लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं। दरअसल राज्यपाल जो है विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है, इसके हाथ में ही विश्वविद्यालयों के शैक्षणिक जो आपके वाइस चांसलर हों, कुल सचिव हों या जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनको नियुक्त करने के विशेषाधिकार मौजूद हैं। लेकिन इस विशेषाधिकार के तहत जो गड़बड़ियां हुई हैं उसको लेकर आज तमाम सवाल जो है उठने लगे हैं। और बिहार का राजभवन, जहां वर्तमान राज्यपाल Fagu Chauhan रहते हैं, उसके साख पर सवाल उठने लगा है। मैं आपको देखिए, ये लगातार ये चीजें चर्चा में है। मैं आपको जो है एक सवाल से अवगत करा दूं कि अभी जैसे हालात हैं कि पीएमओ ने राज्यपाल महोदय को तलब कर लिया दिल्ली और उनसे जो है तमाम सवाल किए जा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये महज जो है एक वाकया है कि मौलाना मजहरूल हक उर्दू फारसी के जो अभी नवनियुक्त जो है कुलपति हैं कुद्दूस साहब, उन्होंने जो है तमाम घपले घोटालों को लेकर सूबे के मुखिया नीतीश कुमार को एक पत्र लिखा। वो पत्र पब्लिक डोमेन में है, आप सबने देखा होगा कि किस तरीके से जो है वो जो आंसर सीट है और जो प्रश्न पत्र है उसको लेकर जो 7 रुपए की जो 16 रुपए में खरीदी गई है, तो ये वित्तीय अनियमितता की बात है। यहां तक सभी आपको कुछ जानकारी है लोगों के पास, मीडिया में ये खबर जो है चल रही है, तमाम चीजें हो रही हैं। लेकिन आज जो सबसे बड़ा खुलासा NBC 24 करने जा रहा है वो ये है कि ये लड़ाई आज से नहीं चल रही है, ये लड़ाई दरअसल पिछले 2 साल से जारी है। ये आपको हम दिखाना चाहते हैं, यहां पे जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्फिडेंशियल मैटर गोपनीय लिखा हुआ है। ये वो दस्तावेज है जो प्रधानमंत्री कार्यालय को इसी वर्ष मार्च में भेजा गया था। इसमें तमाम वो पहलू जो है, पहलुओं का जिक्र किया गया है कि कैसे बिहार का राजभवन आज शैक्षणिक माहौल, उच्च स्तर शैक्षणिक माहौल को बिगाड़ने में महती भूमिका निभा रहा है। ये वो लेटर है, ये 30 पन्नों का लेटर है जो NBC 24 के पास मौजूद है। इसमें एक एक तथ्य जो है का विवरण दिया गया है। जिस शख्स ने विसिल ब्लोअर का काम किया था उस शख्स की ये पूरी स्टडी है। और अभी केंद्र बिंदु में इस खुलासों के बाद, जैसा कि स्पेशल आर्थिक अपराध शाखा ने विशेष जो छापेमारी की, मगध विश्वविद्यालय के राजेंद्र सिंह साहब जो वाइस चांसलर हैं, इनकी भी नियुक्ति कैसे हुई थी? इनकी भी नियुक्ति जो है इसी शासन के अंदर हुई थी। ये मूल रूप से गोरखपुर के रहने वाले हैं और जब से आर्थिक अपराध विशेष इकाई ने छापेमारी की है, ये एक महीने के लिए छुट्टी पर चले गए हैं। अब आप इस पूरे क्रोनोलॉजी को समझने की कोशिश करिए। ये वो तमाम लोग हैं जो घपले घोटालों में नामजद हो रहे हैं, जिन पे आरोप लग रहे हैं, बेहद गंभीर आरोप लग रहे हैं। ये सभी लोग उत्तर प्रदेश के हैं।
ये हम बार बार अपने दर्शकों को उत्तर प्रदेश क्यों कह रहे हैं, इसके पीछे जो है सबसे बड़ी चीज क्या है कि हमारे वर्तमान राज्यपाल माननीय Fagu Chauhan साहब उत्तर प्रदेश से हैं। उनकी सियासत जो है उत्तर प्रदेश से ही चमकी है और आज वो बिहार के राज्यपाल हैं। लेकिन कथा बस इतनी भर नहीं है। दरअसल है क्या कि इस पूरे घपले घोटाले में जो है एक पूरा सिंडिकेट काम कर रहा है। ये कहने का हमारे पास प्रॉपर सबूत है कि पूरा सिंडिकेट काम कर रहा है, क्योंकि आप देखें ये तमाम जो है बिहार के जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनमें जो है नवनियुक्त जो है वाइस चांसलर हैं वो जो है वर्तमान राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किए गए हैं। और इस वक्त जो सबसे ज्यादा चर्चा में है वो शख्स हैं, वो इस वक्त जो है सबसे ज्यादा चर्चा में जो शख्स हैं वो है एसपी सिंह साहब। अब इनकी बात करते हैं। इनका पूरा नाम सुरेंद्र प्रताप सिंह है, मूल रूप से उत्तर प्रदेश के फैजाबाद के रहने वाले हैं। इस शख्स की कहानी और इनका पूरा कैरियर ऐसा है जैसे विवादों से इनका पुराना नाता है। आप देखिए कि किस तरीके से जो है नियम को तोड़ मरोड़ कर पावर पैरवी और पैसे की जुगलबंदी से एक शख्स जो पहले से, जिस शख्स पे एफआईआर है, मैं बात कर रहा हूं एसपी सिंह साहब की, सुरेंद्र प्रताप सिंह की, ये वो चहेता शख्स है जिसको एक वक्त में इसी वर्ष अप्रैल महीने में ऐसा भी वक्त था जब चार चार विश्वविद्यालयों की कमान एज अ प्रभारी वीसी इस शख्स के हाथ में थी। ये शख्स जो है मूल रूप से उत्तर प्रदेश के फैजाबाद का है। इनके ऊपर मैं आपको बताऊं कि हालात ये हैं कि जिस शख्स को चार चार विश्वविद्यालयों का, और एक जानकारी मैं और दे दूं कि राज्यपाल दिल्ली जाने से पहले इनका जो है सबसे बेस्ट वीसी के तौर पे इनका सम्मान जो है राजभवन में करके गए हैं। समझ रहे हैं आप? मतलब समझिए, एक शख्स जिसका पूरा कैरियर जो है शैक्षणिक योग्यता तक सवालों के कटघरे में है, वो शख्स जो है बिहार के वर्तमान राज्यपाल से बेस्ट पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय के प्रभारी वीसी रहते हुए उनको अभी वर्तमान में वो अधिकार उनसे छीन लिया गया है, क्योंकि जिस तरीके से घपले घोटालों का खुलासा हो रहा है और जिस तरीके से मौलाना मजहूर विश्वविद्यालय पर उर्दू फारसी विश्वविद्यालय के वर्तमान वीसी मोहम्मद कुद्दूस साहब ने जो गंभीर आरोप लगाए हैं, ये पब्लिक डोमेन में है कि 7 रुपए की चीज जो है वो 16 रुपए में खरीदी गई और वो कंपनी कहां की है, तो वो कंपनी लखनऊ की है। समझिए, इस पूरी टेंट्रम को समझने की कोशिश करिए। दरअसल है क्या कि राज्यपाल महोदय भी उत्तर प्रदेश से हैं, उनकी सियासत भी आजमगढ़ जिले से लेकर लखनऊ तक सिमटी रही। ये 6 बार जो है घोसी से विधायक बने, 3 बार ये मंत्री पद को भी सुशोभित कर चुके हैं।
अब थोड़ी सी बात हम कर लेते हैं राज्यपाल महोदय के पारिवारिक जो है जीवन के बारे में। घोसी से 6 बार विधायक रहे और मंत्री रहे फागु चौहान साहब जो है कि अगर पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो इनके 3 पुत्र हैं, इनके 3 बेटे हैं और 4 बेटियां हैं। समय के साथ साथ चारों बेटियों का जो है पारिवारिक जिम्मेवारियों का निर्वहन करते हुए इन्होंने अपने 3 बेटों और 4 बेटियों की शादी कर दी। इनके जो सबसे बड़े बेटे हैं, वो नोएडा में रहते हैं, वर्तमान समय में नोएडा में रहते हैं। उमेश जो हैं वो नोएडा में रहते हैं और प्रॉपर्टी जो है रियल एस्टेट से जुड़े हुए हैं और प्रॉपर्टी में डीलिंग करते हैं। दूसरे नंबर पे रामविलास चौहान है। ये रामविलास चौहान, ये नाम बार बार हम इसलिए ले रहे हैं कि ये वर्तमान राज्यपाल साहब के दूसरे नंबर के बेटे हैं। इनसे छोटे एक भाई हैं उमेश, वो जो है घर पे रहते हैं और वो घर का जो है खेती बाड़ी, चूंकि कृषक फैमिली से है तो वो संभालते हैं। लेकिन रामविलास चौहान चर्चा में क्यों है? दरअसल रामविलास चौहान जो हैं ये जो द्वितीय पुत्र हैं, जिनको कह सकते हैं कि दो भाइयों के बीच में जो है जो तीसरा शख्स है रामविलास चौहान, ये जो है अपने पिता की सियासी विरासत के उत्तराधिकारी हैं। मैं ये बात ये कह रहा हूं क्योंकि शुरू से इनका रुझान जो है राजनीति के प्रति रहा है। रामविलास चौहान जो है जब अचानक फागु चौहान को राज्यपाल बनाने की घोषणा की गई, उसके बाद घोसी में जो इनकी तकरीबन कह सकते हैं कि 6 बार से वहां विधायक रहे फागु चौहान जी के बेटे जो है, जो राजनीति में बेहद सक्रिय हैं, उनको उपचुनाव में खड़ा करने के लिए तमाम जो है कोशिशें की गई। मैं बताऊं कि यहां तक कि रामविलास चौहान ने जो है आप जो है अपना पर्चा भरने के लिए का वो चीजें भी खरीद ली थी, लेकिन अंत समय में भाजपा ने, चूंकि भाजपा के सिटिंग एमएलए थे, तो भाजपा ने एक निर्णय लिया और घोसी से फागु चौहान के बेटे की जगह, सोच लीजिए, एक शख्स जिसके पिता 6 बार से घोसी से चुनाव जीतते रहे और 3 बार मंत्री भी बने, जब उनके सियासी उत्तराधिकार की बात आई तो भाजपा ने जो है एक सब्जी वाले को, ये बड़ा मीडिया में चर्चित रहा था कि भाजपा ने जो है परिवारवाद को बढ़ावा न देते हुए एक सब्जी वाले को घोसी से विधायकी का टिकट दिया और वो जीते भी। लेकिन ये महज यही सच नहीं है। सबसे बड़ा सच ये है कि भारतीय जनता पार्टी अक्सर अपने उम्मीदवारों के बाबत जो है निजी संस्थाओं से सर्वेक्षण करती है और उनके चरित्र के बारे में जानकारी प्राप्त करती है। और जब यह प्रोसीजर अपनाया गया तो रामविलास चौहान के बाबत जो जानकारियां मिली, अब सोचिए एक शख्स जो है उपचुनाव में खड़ा होने के लिए नॉमिनेशन पेपर्स तक खरीद लेता है, क्यों खरीद लेता है? क्योंकि उसको पूरा यकीन था कि टिकट जो है उनको मिलेगा, लेकिन उनको अंत समय में जो है उनको टिकट नहीं दिया जाता है। क्यों नहीं दिया जा सकता है? क्योंकि भाजपा ने जो है अपने सूत्रों के हवाले से जो इनके व्यक्तित्व के बारे में पता किया था, तो इनके व्यक्तित्व को लेकर तमाम तरह की जो है शको सुबह और कानूनी दाव पेच और उनकी, आप कह सकते हैं कि रामविलास चौहान जो उत्तराधिकारी बनते उनके चारित्रिक दोष भी सामने आए थे। ध्यान दीजिएगा, मैं चारित्रिक दोष कह रहा हूं। मैं क्यों कह रहा हूं? इसलिए कह रहा हूं कि जब इंटरनल रिपोर्ट जारी की गई, तो मैं आपको बताऊं कि इंटरनल रिपोर्ट जब जारी की गई तो हालात, बीजेपी को जब इंटरनल रिपोर्ट मिली तो उन्होंने फौरन यह फैसला किया कि फागु चौहान के सियासी उत्तराधिकारी को टिकट न देकर घोसी से एक सब्जी विक्रेता जो उस समय भाजपा संगठन में महासचिव था उसको टिकट दिया गया और वो अच्छे मतों से जीतकर एमएलए बन चुका है। आखिर एक राष्ट्रीय पार्टी ने क्यों उस उत्तराधिकारी को नहीं चुना, इसके पीछे तमाम तर्क दिए जा सकते हैं। कहने वाले तो यहां तक कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो है ये परिवारवाद को बढ़ावा नहीं देती है, लेकिन हकीकत यह है कि परिवारवाद से ज्यादा बड़ा मुद्दा यह था कि जिस शख्स को टिकट देना था वो सवालों के घेरे में था, उस पर तमाम जो है गंभीर आरोप लगे थे। यहां तक आप समझ गए कि कैसे भाजपा ने जो है उपचुनाव में फागु चौहान की सियासी विरासत को उनके मझले बेटे रामविलास चौहान को नहीं सौंपी। ये बात खत्म हो गई। अब हम बात करते हैं जब अपनी जिम्मेवारियों का निर्वहन करने के लिए लालजी टंडन के तबादले के बाद फागु चौहान साहब को बिहार में गवर्नर नियुक्त किया गया। गवर्नर नियुक्त करने के बाद मैं आपको बताऊं कि जिस तरीके की उम्मीद की गई थी वो कहीं ना कहीं धूमिल हुई है और विगत 2 सालों में राजभवन की साख पर बेहद गंभीर सवाल उठे हैं। और मैं बताऊं कि अभी राजभवन के साख पर संकट नजर आ रहा है। संकट क्यों नजर आ रहा है? क्योंकि इसके पीछे कहा जा रहा है कि एक संगठित गिरोह, ध्यान दीजिएगा मैं कह रहा हूं संगठित गिरोह काम कर रहा है, जिसमें पूरी प्रमुखता से जो है इसमें 3 किरदार हैं। इसमें एक जो किरदार हैं वो एक जो है मैं आपको बताऊं कि सुरेंद्र प्रताप सिंह साहब हैं, जिनको अभी से 36 घंटे पहले बिहार के राजभवन में वर्तमान राज्यपाल दिल्ली जाने से पहले उनको सम्मानित करके, इसलिए सम्मानित किया है कि वो बेस्ट जो है वो बेस्ट वीसी हैं बिहार में, और ये वही एसपी सिंह साहब हैं, वो यही एसपी सिंह साहब हैं जिनको अप्रैल महीने में इसी वर्ष में इतने काबिल हैं कि इनको बिहार के चार विश्वविद्यालयों, जिसमें से नंबर 1 पहले जो है ये मिथिला जो है मिथिला विश्वविद्यालय के वीसी बनाए गए। वहां भी कैसे घपला घोटाला हुआ इसकी पूरी बानगी हम पेश करेंगे। NBC 24 ये मुहिम उस वक्त तक चलाता रहेगा जब तक बिहार में उच्च शिक्षा के शिकारियों, जिन्होंने एक बार फिर उच्च शिक्षा के मापदंडों को पूरी तरीके से मरोड़ते हुए घपले घोटाले की ऐसी कह सकते हैं कि आवरण बनाया है जहां योग्यता बहुत पीछे छूट गई है और पावर पैरवी और पैसा आपको वाइस चांसलर बना देता है। खैर ये बात अलग है, लेकिन एक समय था इसी वर्ष 4 विश्वविद्यालयों के वीसी के प्रभार में थे। मिथिला विश्वविद्यालय के तो वाइस चांसलर ये थे ही सुरेंद्र प्रताप सिंह साहब, उसके बाद ये पाटलिपुत्रा, उसके बाद मौलाना मजहरूल हक उर्दू फारसी, उसके बाद आर्यभट्ट नॉलेज विश्वविद्यालय के भी। मतलब एक शख्स इतना काबिल है कि उसको चार-चार विश्वविद्यालयों का प्रभार दिया जाता है। लेकिन जब सच्चाई सामने आती है तो पता चलता है कि ये तो कुछ और ही है। थोड़ा सा सुरेंद्र एसपी सिंह साहब के बारे में आपको थोड़ा इनका जो है पिछला बैकग्राउंड बता देता हूं। एसपी सिंह साहब वर्तमान में जो है महज मिथिला विश्वविद्यालय के वीसी हैं, 3 डिफरेंट जो है उनसे इनको बेदखल कर दिया गया। खैर वो बात अलग है। सुरेंद्र प्रताप सिंह जो अभी इस पूरे घोटाले के सबसे बड़े मास्टरमाइंड बनकर उभरे हैं, उनके बारे में बता दूं कि ये मूल रूप से उत्तर प्रदेश के फैजाबाद के रहने वाले हैं। इन्होंने इंटर तक की जो है शुरुआती इंटर तक की पढ़ाई जो है इन्होंने फैजाबाद से ही की। उसके बाद ग्रेजुएशन के लिए इन्होंने लखनऊ का जो है रुख किया और लखनऊ विश्वविद्यालय से इन्होंने ग्रेजुएशन किया। उसके बाद चूंकि तेज तर्रार विद्यार्थी थे और चूंकि इन्होंने मास्टर्स किया और वो तमाम जो है चीज करने के बाद इन्होंने जो है शैक्षणिक विभाग में अपना योगदान दिया। वक्त बीतता रहा और वक्त अपने मयार पे था और एक ऐसा वक्त भी आया जब 2006 में जो शख्स, बात सत्येंद्र प्रताप सिंह की हो रही है, जो शख्स उस विश्वविद्यालय का छात्र रह चुका था उसको लखनऊ विश्वविद्यालय का वाइस चांसलर बना दिया जाता है। अब आप सोचिए, जब इनको जो है लखनऊ विश्वविद्यालय का वाइस चांसलर बनाया जाता है तब से इनकी जो है क्रियाकलाप पर तमाम सवाल उठने लगते हैं। साथ ही इनकी शैक्षणिक योग्यता पर भी बहुत बड़ा सवाल उठ चुका है।
जिस पीएचडी और जिस अर्हता के बल पे इनको वाइस चांसलर बनाया गया है और तमाम उपाधियां दी गई हैं, उस पर भी बड़ा सवाल है। हम लगातार ये मुहिम चलाएंगे और अपने दर्शकों को कल इस बात से भी अवगत कराएंगे कि आखिर इनकी शैक्षणिक योग्यता पर क्या सवाल है। तो सुरेंद्र प्रताप सिंह साहब की बात हो रही है। अब देखिए, जब ये लखनऊ विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर बनाए जाते हैं और जब ये पहली बार लखनऊ पहुंचते हैं तो बाकायदा लखनऊ विश्वविद्यालय मत्था टेकते हैं और उस भूमि को प्रणाम करते हैं जिस विश्वविद्यालय से पढ़ने के बाद उस विश्वविद्यालय में ये वाइस चांसलर बनाए जाते हैं। लोगों में बड़ी जो है खुशी होती है कि डाउन टू अर्थ आदमी है। लेकिन एक बार कुर्सी मिलते ही एसपी सिंह साहब, जो वर्तमान में बिहार में मिथिला यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं और मैं अगर यूं कहूं तो राज्य भवन के सबसे दुलारे वाइस चांसलर हैं। दुलारे इसलिए क्योंकि कहीं से भी वीसी गया तो इनको ही प्रभार दिया गया। आखिर ये रिश्ता क्या कहलाता है? बात लखनऊ विश्वविद्यालय की हो रही है। लखनऊ विश्वविद्यालय में वाइस चांसलर बनने के बाद इन्होंने ऐसे ऐसे काम किए जिसको लेकर इनका जबरदस्त विरोध शुरू होना, वित्तीय अनियमितताएं होती रही, पावर का मिसयूज इन्होंने किया। साथ ही जो सबसे बड़ी चीज इन्होंने की कि गैर जो है जो बेसिक जो रिक्वायरमेंट होती है लेक्चरार बनने की या प्रोफेसर बनने की, वो अर्हता न पूरा करने के बाद भी एक महिला को नियुक्ति दे दी, जिसको लेकर बड़ा जबरदस्त हंगामा हुआ। अब सोचिए, ये शख्स जो है जैसे कुर्सी मिली ये दागदार हो गए। और अब हम दर्शकों को वो एफआईआर की कॉपी दिखाते हैं जिसमें ये देखिए, वो एफआईआर की कॉपी है। ये दर्शक देखें, इसको हम जो है अपने वेबसाइट पर डाल देंगे, आप देख सकते हैं। ये एफआईआर की कॉपी है जिसमें आपको मैं बताऊं कि यहां देखिए, ये जो है first information report under section 154 CrPC। ये जो है, ये एफआईआर जो है किस पे दर्ज हुआ और कहां दर्ज हुआ ये बता देता हूं मैं। देखिए, ये जो है ये एफआईआर दर्ज हुआ है पीएस थाना हसनगंज, डिस्ट्रिक्ट जिला लखनऊ, एफआईआर नंबर 0076/2020। अब एफआईआर में कौन सी धाराएं लगी हैं पहले मैं आपको यह बता देता हूं। देखिए, इस एफआईआर में धाराएं कौन सी लगाई गई हैं इसका वर्णन जरूरी है। इसमें जो है भारतीय दंड संख्या 1860 420 का आरोप 420 का आरोप लगा है। समझ रहे हैं 420, समझ रहे हैं 420, हाँ वही 420 वाला पहली धारा लगी है, उसके बाद 468 लगा है, उसके बाद 471 लगा है। ये कब एफआईआर दर्ज हुआ है वो देख लीजिए। ये एफआईआर जो है 8 मार्च 2020 में 8:53 पर लखनऊ के, मतलब समझ रहे हैं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, जहां लखनऊ विश्वविद्यालय के एसपी सिंह साहब वाइस चांसलर रहे हैं, इनके ऊपर जो है 8 मार्च 2020 में 20:53 पर एफआईआर दर्ज की गई। धाराएं कौन सी लगाई गई? 420, 468, 471। और अब देखिए जो सबसे बड़ा खुलासा हम करने जा रहे हैं, अब इस पे गौर कीजिए। ये जो एफआईआर में जो है, इस एफआईआर में 5 लोगों का नाम दिया गया है। 420 के मामले में ये देखिए, इसको मैं एक मिनट रुक जाइए, मैं इसको जरा अभी हाईलाइट कर देता हूं। ये देखिए, अब देखने में शायद सुविधा होगी। देखिए ये जो आप मार्कर से घिरा हुआ नाम जो देख रहे हैं, वो नाम किसका है? ये नाम है वर्तमान समय में ये शख्स जो है मिथिला विश्वविद्यालय का वाइस चांसलर है, जो बिहार में पढ़ता है। और ये शख्स वही है जिसको ये राजभवन का इतना दुलरुआ है। आखिर क्यों दुलरुआ है कि इसको चार चार विश्वविद्यालयों का प्रभार दे। एक तो ये मिथिला विश्वविद्यालय के वीसी हैं ही, साथ में 3 अन्य जो है विश्वविद्यालयों का प्रभारी बना दिया जाता है। आखिर क्या ऐसा गुण है एसपी सिंह साहब में, वो भी बताएंगे हम। तो आपने देखा, देखिए इस एफआईआर में, लखनऊ में दर्ज एफआईआर में बकायदा एसपी सिंह साहब जो हैं, नेम्ड एफआईआर इन पे हुआ है। ये शख्स जो है नेम्ड एफआईआर है इस शख्स पे। मतलब सोचिए, 420 का आरोपी आज बिहार इस साल चार चार विश्वविद्यालयों का जो है कह सकते हैं कि हेड था, क्योंकि कुलाधिपति तो राज्यपाल होते हैं। तो आप समझें कि किस तरीके का नेक्सस जो है बिहार में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में चल रहा है। आप सभी ने देखा होगा कि खबरों की सुर्खियां बनी कि राज्यपाल महोदय को प्रधानमंत्री जो है, प्रधानमंत्री कार्यालय ने दिल्ली बुला लिया, क्योंकि वर्तमान में मोहम्मद कुद्दूस साहब जो अरबी फारसी विश्वविद्यालय मौलाना मजरुल हक के वीसी हैं, उन्होंने बड़े गंभीर आरोप प्रभारी, अब इस जो है विश्वविद्यालय के प्रभारी कुलपति कौन थे? एसपी सिंह साहब थे। मतलब आप समझिए ये शख्स जहां भी गया है, अगर इसके पूरे इतिहास को देखें तो शैक्षणिक योग्यताओं पे तो सवाल है ही, साथ में 420 का नेम्ड एक्यूज्ड है। और अगर आप विश्वविद्यालयों के नियामक को देखें तो ये है, मैं चाहूंगा अपने दर्शकों के हमने जो है वो नियामक भी जो है बाकायदा देखिए, ये इसको जो है ना हमने हाईलाइट किया है। ये बिहार जो है बिहार विश्वविद्यालय, इसमें स्पष्ट रूप से लिखा है manual of Bihar universities law. ये जो है बिहार के विश्वविद्यालयों को कैसे चलाया जाएगा और क्या क्या पैरामीटर्स होंगे उन सब के बारे में लिखा गया है। इसमें हमने जो है दर्शकों को ये हम डाल देंगे अपने वेबसाइट पर, देख सकते हैं। इस पे हमने ग्रीन पे जो है मार्कर से हमने लिखा है, इसमें साफ साफ लिखा है कि the chancellor should be appointed who is not having any anti social activities, not even indulged any of the act which is against the law. उसके आगे कहा जाता है, इसके बारे में क्या कहा, the chancellor shall have to power the issue direction of the universities to administrative as well as financial inequities. तो आप देखें इसमें जो है, इसमें आप कह सकते हैं कि एक विश्वविद्यालय का जो है पूरी तरीके से खुद मुख्तार जो है ये शख्स होता है, वित्तीय हो या शैक्षणिक हो, तमाम तरीके से। लेकिन देखिए कैसे नियम कानूनों को तोड़ मरोड़ कर जो शख्स एफआईआर में नामित है, मतलब नेम्ड एफआईआर है, उस शख्स को जो है बिहार में चार चार विश्वविद्यालयों का प्रभार दे दिया जाता है। यह बात अलग है कि जब घपले घोटाले की बात आती है तो क्या होता है कि उनसे जो है प्रभार छीन लिया जाता है। लेकिन मैं सवाल बड़ा है कि आखिर क्यों ये गिरोह बिहार की उच्च शिक्षा को बर्बाद कर रहा है। और ये दागी लोग, मैं स्पष्ट रूप कह रहा हूं, एसपी सिंह साहब के बारे में खुलासा जारी रहेगा। आज हमने बताया कि देखिए कैसे नियमों को तोड़ मरोड़ कर निजी फायदा पहुंचाने के लिए किस तरीके से एक शख्स को इतने बड़े ओहदे पर, देश में चूंकि शिक्षा जो हमारे यहाँ जो है कॉन्सेप्ट क्या है कि हम लोग कहते हैं कि स्कूल कॉलेज जो है ये शिक्षा के मंदिर हैं, लेकिन उस मंदिर में बैठे लोग किस तरीके से हमारे आपके मेहनत की कमाई को अपने अय्याशियों में डुबा रहे हैं, इसका भी हम खुलासा करेंगे। आप समझ लीजिए कि राजभवन की, बिहार के राजभवन के साख पर जो संकट आया है वो किसी और की देन नहीं है, बल्कि इसमें चार लोग शामिल हैं।
चार लोग शामिल हैं। इन चारों का हम ऑडियो भी सुनाएंगे, हम आपको जो है उनसे तारुफ भी कराएंगे और ये भी बताएंगे कि कैसे अपने सियासी जीवन में लगभग बेदाग रहे बिहार के वर्तमान राज्यपाल फागु चौहान साहब पुत्र मोह में, ध्यान दीजिएगा मैं स्पष्ट कह रहा हूं, पुत्र मोह में आज यह हालत हो गई है कि उन्होंने राजभवन की गरिमा पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। क्योंकि रामविलास चौहान साहब चूंकि पिता के साथ रहते थे, पिता जो है उत्तर प्रदेश सरकार में, मैं बताऊं सबसे पहली बार जो है फागु चौहान साहब जो है निर्दलीय जीते थे, उसके बाद बीजेपी में आए और बीजेपी के टिकट पे जब ये घोसी से दूसरी बार जीते तो उस समय जो है स्वर्गीय कल्याण सिंह साहब की जो है सरकार थी यूपी में और ये मंत्री बनाए गए थे। और उस वक्त इनके मझले बेटे रामविलास चूंकि शुरू से जो है वो अपने पिता के साथ रहे और उनकी सियासी महत्वाकांक्षाएं हैं तो वो साथ में थे। लखनऊ का माहौल, पिता मंत्री और दलित राजनीति का बड़ा चेहरा उत्तर प्रदेश में, पूर्वांचल में दलित राजनीति का बड़ा चेहरा फागु चौहान, लेकिन बेटे के कारकर्दगी का नतीजा यह है कि इस आज जो है वो सवालों के कटघरे में है। और इतना बड़ा सवाल है कि आज उनकी मुसीबत इस कदर बढ़ गई है कि उनको पीएमओ ने बाकायदा जो है तलब कर लिया, शिक्षा मंत्री से वो मिलेंगे और ये तमाम कवायदें चल रही हैं। लेकिन जिस तरीके से किरचे किरचे और पोर पोर में भ्रष्टाचार का रोग पहुंच चुका है, उसका खुलासा NBC 24 लगातार करता रहेगा। कल हम फिर एक बार आपसे मुखातिब होंगे और आपको बताएंगे रामविलास, अजय मिश्रा, ऋचा मिश्रा, राजेश कुमार, विनय सिंह, अतुल श्रीवास्तव, इन नामों को मैं क्यों ले रहा हूं इससे पर्दाफाश हम कल करेंगे। लेकिन रामविलास के बाबत किसी ने, जब मैं चूंकि ये सच्चाई तलाश रहा था तो मैंने जब पता किया तो रामविलास जी के बारे में एक बड़ी अच्छी चीज़ मुझे जानकारी मिली कि जो ये घपला घोटाला हुआ है, इसमें एक चीज़ मैं आपको और मेंशन कर दूं। आप या मगध विश्वविद्यालय के घपले की बात करें जहां आर्थिक अपराध शाखा ने जो है कि विशेष इकाई ने छापेमारी की है, वहां भी वही कंपनी वहां भी जो है उस घपले घोटाले में शामिल है। वही कंपनी मौलाना मजरूल उर्दू फारसी विश्वविद्यालय जो है, को सप्लाई में जो है उसी कंपनी को मिला है। दरअसल है क्या, ये तमाम कंपनियां लखनऊ की हैं और लखनऊ में कौन रहता है? रामविलास चौहान अपने परिवार के साथ रहते हैं। लेकिन जब से पिता राज्यपाल बने हैं, बिहार आना जाना इनका लगा रहता है। और एक चीज और, जिस अपने पत्र में जिस श्रीवास्तव और सिंह का जिक्र किया है, मौलाना मजहरुल हक अरबी फारसी विश्वविद्यालय के वर्तमान वाइस चांसलर ने, उनका रामविलास से क्या संबंध है बताएंगे। और एक एक चीज सबूतों की बिना पे, ये तमाम हमारे पास वो जो है नोटिफिकेशन से लेके हर चीज है, वो बैंक का ये है। और आपको बताऊं जो सबसे बड़ी बात है, इस खुलासे के साथ आपको छोड़े जा रहा हूं कि इन्फोलिंक और एक्सक्लिट सॉफ्टवेयर, ये वो कंपनी है जिस पर 16 करोड़ रुपए बिना काम के लेने का एक मामला गाजियाबाद में सीबीआई कोर्ट में चल रहा है। मतलब पहले से ही घपले घोटाले में मुलव्विस एक कंपनी जिसके बारे में ये कहा जाता है कि ये कंपनी में जो है महज मुखौटे हैं, मालिक कोई और है, उससे उसका रिश्ता क्या है। तो ऐसे समझिए, ये सवाल छोड़े जा रहा हूं, जैसे कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, ये सवाल हम लोगों ने बहुत दिन तक जो है अपने जहन में बिठाए रखा। तो उसी तरीके से ये तकरीबन 126 करोड़ रुपए की लूट खसोट जो हुई है बिहार के विश्वविद्यालयों में, एक एक पक्ष आपके सामने रखेंगे और ये भी बताएंगे कि वो शख्स कौन है जिसने उच्चतर शिक्षा के बाहुबली को कटप्पा बनकर पीछे से कैसे मार डाला है। मतलब साफ है कि वो मास्टरमाइंड कौन है, कौन है वो कड़ी राजभवन और इन दागदार छवियों के पीछे जिन्होंने हमारे बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ किया, हमारी जेबें काटी और हमारे पैसे पर वो तमाम अय्याशियां की जिसके वो हकदार नहीं है, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये जमहूरियत है और जमहूरियत में मीडिया पहरेदार की भूमिका में होती है और हम ये अपनी भूमिका निभाएंगे। और NBC 24 हम महज जो है एक पंच लाइन नहीं है कि सच की ताकत, हम उस सच को कुरेद कुरेद कर आपके सामने लाते रहेंगे जब तक राजभवन की साख पर सवाल बनकर बैठे और राजभवन की साख को गंदा कर चुके ये कॉकस मंडली, या मैं यूं कहूं कि उस गिरोह के सरगना को आपके सामने नहीं ला देते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। देखते रहिए NBC 24, क्योंकि हम हैं सच की ताकत।